अस्सलामुअलैकुम everyone, welcome back to my YouTube channel. आज की इस वीडियो में हम सीखेंगे Kaftan ki Cutting and Stiching करना, जो कि बहुत ज़्यादा इजी है और गर्मी में काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल भी रहता है Kaftan. तो एक बार ज़रूर से ट्राई कर लें। सबसे पहले जो मैं फैब्रिक यूज़ कर रही हूँ, यहाँ रसगुल्ला फैब्रिक लिया है। टोटल ढाई मीटर है ये, ढाई से तीन मीटर है तकरीबन ये। तो सबसे पहले तो इसको ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद कुछ इस तरीके से फोल्ड करना है और सबसे पहले आपने नापनी है इसकी लेंथ। तो टोटल जो यहाँ पर लेंथ है चालीस इंच है। चालीस में आपने एक दो इंच एक्स्ट्रा ले लेना है और फोल्ड करने के बाद एक्स्ट्रा जितना भी बचता है वो आपने कट कर देना है। जैसे कि मैंने ये फैब्रिक कट कर दिया है, थ्री मीटर था ये, तो ये टुकड़ा हमने निकाल दिया है। उसके बाद ऐसे सिंगल फोल्ड करने के बाद एक और फोल्ड कर दीजिए कुछ इस तरीके से। अब फोल्ड करने के बाद यहाँ पर देखिए चारों हिस्से हैं, इधर ओपन रहेंगे और इधर की साइड बंद है। तो सबसे पहले तो जो विड्थ है फैब्रिक की चौड़ाई है वो आपने नाप लेनी है। जैसे कि यहाँ पर इसकी चौड़ाई इक्कीस इंच है और अब आपने नापनी है इसकी लेंथ। तो लेंथ का दोबारा से निशान लगा लें, फोर्टी इंच है और इसमें फोर्टी टू इंच जो है टोटल लेंथ ले लें, फोल्डिंग में चला जाएगा टू इंच। और उसके बाद यहाँ पर लगाना है नेक का निशान। तो ढाई इंच मैं ढाई ढाई लंबाई एंड चौड़ाई ले रही हूँ, तो इस तरीके से ढाई ढाई इंच का निशान लगा लें। अगर आपने बड़ा नेक पहनना है तो आप अपने अकॉर्डिंग निशान यहाँ पर लगा सकते हो, थ्री इंच भी कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पर सेंटर का निशान लगा लें ताकि कोई भी हम डिज़ाइन बनाएं तो यहाँ पर बिल्कुल परफेक्ट तरीके से ये लग जाए, ठीक है। अब उसके बाद क्या करना है, यहाँ पर नेक को अच्छे से कट कर देना है। नेक कट करने के बाद बिल्कुल ये परफेक्ट है, कटिंग हो गई है इसकी, कुछ कटिंग करने की ज़रूरत नहीं होती है, केवल हम नेक कटिंग करते हैं। अच्छा, यहाँ पर जो हमने सेंटर का निशान लगाया था तो यहाँ पर हम कोई भी डिज़ाइन बना सकते हैं, लाइक जैसे कि हम ताबीज़ बना सकते हैं इसमें। तो ताबीज़ तो नहीं, फ़िलहाल मैं यहाँ पर लेस का टुकड़ा है ये मेरे पास, तो यहाँ पर मैं लगा रही हूँ इसको। बहुत ज़्यादा सिंपल सोबर सा हम बना रहे हैं Kaftan को। तो इस तरीके से हम लेस का जो टुकड़ा है वो लगा रहे हैं। यहाँ पर स्टिच कर लें सेंटर में रखकर। तो मैंने यहाँ पर अच्छे से इसको स्टिच कर लिया है। उसके बाद क्या करना है, नेक नेक हमें बना लेना है। तो एक टुकड़ा लेना है और टुकड़ा हमें जो है रख लेना है। उसके बाद Kaftan है उल्टी साइड से रखना है और यहाँ पर पहले कच्चा कर लेना है, उसके बाद सिलाई कर लेनी है। तो मैंने यहाँ पर सिलाई लगा ली है। अब जो कच्चा हमने किया है इसको रिमूव कर लेना है ताकि हमारा जो नेक है बहुत ज़्यादा फिनिशिंग के साथ बन जाए, इसीलिए हम कच्चा करते हैं। आप पिनअप भी कर सकते हो। उसके बाद एक हल्का सा यहाँ पर कट्स लगाएं ताकि हम ये गुलाई अच्छे से कट कर लें। अच्छा, ये मैं जो गुलाई कटिंग कर रही थी तो ये नीचे वाला जो फैब्रिक था ये कट जाता, तो इसीलिए मैं पहले ये वाली गुलाई कटिंग करूँगी बाहर वाली, उसके बाद अंदर वाली गुलाई कटिंग कर देना है, ठीक है। तो इस तरीके से ज़रूर से कटिंग कर लें।
और नेक बनाना बहुत ज़्यादा इजी है, आप इस तरीके से भी बना सकते हो या फिर हम कोई भी और एक पट्टी लेते हैं उससे भी हम नेक बना लेते हैं, जो भी आपको अच्छा लगे वो आप बना सकते हो। अब मैंने यहाँ पर कट्स लगा लिए हैं ताकि ये जो फोल्ड होकर अंदर से अंदर की साइड चला जाए, फैब्रिक टर्न हो जाए। और उसके बाद एक और फोल्ड करना है और फोल्ड करने के बाद यहाँ पर कच्चा कर लेना है। आप चाहें तो सिलाई भी लगा सकते हो। तो मैंने पहले अच्छे से प्रेस कर ली थी इस पर, उसके बाद इसको फोल्ड कर लिया है। फोल्ड करने के बाद कच्चा कर लेना है, उसके बाद इस पर हैंड स्टिचिंग कर लेना है। अब सबसे पहले तो इसको सीधी साइड से आपने इसको जैसे कि दोबारा से हमने उसी शेप में रख देना है अपने फैब्रिक को और यहाँ पर आर्म होल का निशान लगा लेना है। जितने भी आपके आर्म होल हों, यहाँ पर सेवन पॉइंट फाइव इंच के आर्म होल हैं तो ऐसे निशान लगा लेना है। अच्छा, यहाँ से सेंटर से ही आपने फिटिंग को नापना है। जैसे कि यहाँ पर सत्रह इंच है तो सेंटर से मैंने इंची टेप को फोल्ड किया और बीच सेंटर जो हमारी लेस लगी हुई है वहीं से आपने ना, आपको नापना है। तो बहुत ज़्यादा इजी हो जाता है, बिल्कुल एकदम परफेक्ट फिटिंग आती है। अब यहाँ पर सिक्स इंच का निशान लगा लें तो यहाँ पर जो है हमारी वेस्ट लाइन आ जाएगी। तो वेस्ट जितनी भी है आपकी कमर वो लगा लें, तो चौदह इंच है तो चौदह लगा लें। उसके बाद यहाँ पर ए लाइन में आपने निशान लगाना है, यहाँ से लूजिंग दे देना है। तो सबसे पहले तो एट इंच का यहाँ पर निशान लगा लें, एट या फिर नाइन जितना भी आप बंद या खुला रखना चाहते हो। और उसके बाद इतनी निशान तक हमें जो है ए लाइन में इस तरीके से कट कर देना है। और फिर हमें क्या करना है, सबसे पहले तो इस पर जो है मैंने कच्चा कर लिया था और उसके बाद हमने इस पर स्टिच कर ली है ताकि इधर उधर ना भागे और हम जो अपनी फिटिंग है काफ़ी ज़्यादा अच्छे से लगा सकें। तो ये ज़रूर से आप कर लीजिएगा। और उसके बाद क्या है, ये तैयार है। अब आपने बॉटम फोल्ड कर लेना है। यहाँ से देखिए चारों हमें जो अपने बॉटम है वो फोल्ड कर लेने हैं इस तरीके से। तो चलिए अब ये तैयार है, बॉटम हमने अच्छे से फोल्ड कर लिया है और फाइनल कुछ इस तरीके से आ गया है। तो कैसा लगा आज का वीडियो प्लीज़ मुझे कमेंट में ज़रूर से बताएं। अब मैं मिलती हूँ आपसे और अच्छी वीडियो के साथ, तब तक के लिए अस्सलाम वालेकुम, टेक केयर।